दोस्तों mobikwik को आप जानते होंगे, mobikwik एप्लीकेशन भी आप इस्तेमाल कर रहे होंगे। आपको मालूम होगा कि mobikwik एप्लीकेशन में पैसे से पैसे कमाने का एक ऑप्शन है और पैसे से पैसे कैसे कमाया जाता है तो जब आप mobikwik की एक्स्ट्रा वाले ऑप्शन में जाओगे ना तो वहां पर आपको मालूम चल जाता है। बेसिकली मैं आपको बता दूं कि mobikwik के एक्स्ट्रा वाला ऑप्शन में दो प्लान आपको दिखाई देता है। एक तो आपका होता है फ्लेक्सी प्लान और दूसरा होता है आपका प्लस प्लान। फ्लेक्सी प्लान का खेल खत्म हो चुका है। जो नया इन्वेस्टर है, जो इन्वेस्ट करना चाहते हैं वो भी वहां पर इन्वेस्ट नहीं कर पाएंगे और जो पुराने हैं वो भी इन्वेस्ट नहीं कर पाएंगे। तो क्या आपका पैसा डूब गया क्या? नहीं, ऐसा कुछ नहीं है। आज के इस वीडियो में यही तो अपडेट मैं आप सभी को देने आया हूं। कुछ लोग टेलीग्राम पर भी मैसेज किए थे कि जो फ्लेक्सी प्लान है उसमें ऐड मनी नहीं हो रहा, mobikwik xtra क्या हुआ, पैसे का क्या होगा, बहुत सारी चीज़ें हैं। तो मैंने भी चैट किया mobikwik से और क्या कुछ उनके तरफ से कहा गया वो मैं लाइव दिखाऊंगा, लेकिन इससे पहले आप लोग जान लीजिए दोनों प्लान में अंतर क्या है। देखिए mobikwik xtra में आप जाते हैं तो फ्लेक्सी प्लान होता है। फ्लेक्सी प्लान में यह होता है कि जब चाहे तब आप उसमें पैसे जोड़ सकते हैं, ऐड मनी कर सकते हैं, इन्वेस्टमेंट कर सकते हैं और जब चाहे आपको जरूरत पड़ा आप निकाल लीजिए। अब निकालने के बाद होता क्या है कि देखो उसमें तो रेट ऑफ इंटरेस्ट बारह प्रतिशत के अनुसार से दिया जाता है पर एनम के हिसाब से, लेकिन जो कैलकुलेट है ना वो डेली के बेसिस से किया जाता है और प्रतिदिन आपको इंटरेस्ट मिलते चला जाता है। तो आप या तो अपना इंटरेस्ट वाला निकाल लो या इन्वेस्टमेंट किए हुए हो वो निकाल लो या दोनों निकाल लो। तो जब आप जितने दिन तक पैसे रखोगे उतना दिन तक के जोड़ के आपको मिला हुआ रहता है। तो उसमें जब मन तब आप विड्रॉ करते थे तो कोई एक्स्ट्रा चार्ज आपको देना नहीं पड़ना पड़ता था और ये अलाउ भी था कि आप जब मन तब जो है अपने पैसे निकाल सकते हैं। लेकिन प्लस में क्या होता है कि प्लस में एक लॉक इन पीरियड डाल दिया जाता है कि एक महीना के लिए आप रख रहे हो, तीन महीना के लिए, छह महीने के लिए या फिर एक साल के लिए। लॉक इन पीरियड से पहले आप उसमें के पैसे नहीं निकाल पाते हो। हाँ, जो फ्लेक्सी प्लान है उससे आपको थोड़ा सा एक्स्ट्रा जो है इसमें रेट ऑफ इंटरेस्ट देखने को मिलेगा। लेकिन फिर भी मैं कहता था कि फ्लेक्सी प्लान बेटर ऑप्शन है कि आप अपने बैंक अकाउंट में पैसे ना रखकर अगर दस दिन के लिए भी आपका बैंक अकाउंट में पैसा रखने वाले हो आप, तो इसमें फ्लेक्सी वाला ऑप्शन को चुनकर रख लो। जो कुछ भी मिलेगा ना पैसे वो बैंक के रेट ऑफ इंटरेस्ट से ज़्यादा मिलेगा और फिर आप यहां से जो है जब मन तब आप निकासी कर सकते हो। लेकिन अब फ्लेक्सी प्लान रहा नहीं, आइए दिखाता हूं। जैसे ये देखिए दोस्तों, ये है mobikwik का एप्लीकेशन और mobikwik एप्लीकेशन में जस्ट आपके होम पेज पर ही एक्स्ट्रा थर्टीन प्रतिशत वाला ऑप्शन मिल जाता है। इसमें आप देखोगे तो मेरा कुछ इन्वेस्टमेंट भी है जो कि यहाँ पर आप देख सकते हो। डेली बेसिस के हिसाब से यहाँ पर जो रेट ऑफ इंटरेस्ट है यानी बारह प्रतिशत पर एनम के हिसाब से वो क्रेडिट करते जा रहे हैं। अब इसमें क्या है कि यहाँ पर एक विड्रॉ का ऑप्शन है जहां पर मैं क्लिक करूंगा तो यहाँ पर या तो इंटरेस्ट केवल निकाल सकता हूं, नहीं तो पूरे निकाल सकता हूं। ठीक है, यहाँ पर विड्रॉ का ऑप्शन मिल जाता है, ट्रांसफर टू प्लस का ऑप्शन मिल जाता है, मतलब इनका एक प्लान है प्लस में ट्रांसफर करने का, वो ऑप्शन मिल जाता है। लेकिन अगर मैं यहाँ पर इन्वेस्ट मोड पर क्लिक करता हूँ, अमाउंट चुनता हूँ और इन्वेस्ट करने जाता हूँ तो लिख दिया कि भाई अब आगे एक्सेप्ट नहीं किया जा रहा, मतलब अब आप फ्लेक्सी प्लान में इन्वेस्ट नहीं कर सकते हो। आपको बता दूं कि अगर आप नया यूजर है ना तो भी आप इन्वेस्ट इसमें नहीं कर पाओगे और पुराना यूजर भी नहीं कर पाएंगे। लेकिन जो इन्वेस्ट कर चुके हैं उनका क्या, तो वो अगर निकालना चाहते हैं निकाल सकते हैं, नहीं तो रहने देंगे। तो जो रेट ऑफ इंटरेस्ट के अनुसार से, जो 12% के अनुसार से पर एनम के अनुसार से आपको मिलता है वो आगे भी आपको मिलता रहेगा, इसमें कोई दिक्कत परेशानी नहीं है। अगर बात करूं यहां पर दूसरा जो प्लान है, यहां पर इन्वेस्ट मोड पर क्लिक करता हूं, प्लस वाला। प्लस वाले प्लान के बारे में बात करें तो यहां पर आपको कई ऑप्शन मिलते हैं। एक महीने के लिए अगर आप इन्वेस्ट करना चाहते हैं तो पर एनम के हिसाब से आपको मात्र 10% का रेट ऑफ इंटरेस्ट दिया जाएगा और इसी के अनुसार से आपका कैलकुलेट करके दिया जाएगा। उसके बाद तीन महीने के लिए रखते हो तो 11% पर एनम के अनुसार से हिसाब हो रहा, बारह महीने के लिए रखते हो तो 12% पर एनम के हिसाब से आपको मिल रहा, और वही अगर आप 24 महीने के लिए रखते हो तो 13% पर एनम के हिसाब से आपको मिलने वाला है। देखिए इसमें बदलाव किया गया है, शुरू में आपको ज़्यादा मिलता था, देखिए जैसे एक महीने के लिए भी 12% मिलता था, लेकिन यहाँ पर फ्लेक्सी प्लान बंद करके, मतलब उसमें इन्वेस्टमेंट ना करवा कर और नया इन्वेस्टर ना आए, और उसके बाद जो ये प्लस वाला प्लान है ना इसको यहाँ पर कम कर दिया गया। और देखो लॉक इन पीरियड भी है। लॉक इन पीरियड कहने का मतलब है जितने दिन के लिए आप रख रहे हो ना उससे पहले आप पैसे नहीं निकाल सकते हो, ठीक है। और एक और बात बता दूं कि जब आपका मैच्योरिटी खत्म हो जाता है यानी समाप्त हो जाता है, जैसे एक महीने के लिए आपने रखा, एक महीने ओवर हो जाएगा, तो उसके बाद या तो आप पैसे को विड्रॉ कर लो, नहीं तो री इन्वेस्टमेंट आप कर सकते हो, फिर से आप जो है लॉक इन पीरियड में डाल सकते हो। आपको याद ही होगा जो भारत पे का xtra 12% क्लब है वो भी पहले 12% देता था, लेकिन अब देखोगे तो काफ़ी कम हो गया है, जिसके ऊपर मैंने एक डिटेल में भी वीडियो बनाया था, लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में है। तो ऐसे जितने भी मतलब पैसे से पैसे कमाने वाली चीज़ें हैं, शुरू में तो आपको लालच देगा कि ज़्यादा से ज़्यादा आप रेट ऑफ इंटरेस्ट से यहाँ पर कमा सकते हो, लेकिन जैसे ही इन्वेस्टर ज़्यादा हो जाते हैं, यूज़र बेस बढ़ जाता है, तो उसके बाद जो है ये कम करने लगते हैं, ठीक है। आपको बता देना चाहूँगा कि mobikwik की तरफ से क्या जवाब मिला है इस तो यहाँ पर हेल्प वाला ऑप्शन पर मैं क्लिक करता हूँ, माई टिकट पर क्लिक करता हूँ तो देखेंगे ये रिजॉल्व कर दिया गया है एक्स्ट्रा वाला। जवाब क्या आया उसे मैं आपको बता देता हूँ। देखो एक टिकट जनरेट हुआ था जो मैंने यही सवाल पूछा था कि ऐसा क्यों हुआ है, तो इन्होंने साफ साफ लिखा है कि यहाँ पर जो है देख सकते हैं कि मैंने नया जो एड मनी है या जो इन्वेस्ट है उसे मैंने इन्वेस्टमेंट फ्लेक्सी वाला प्लान में बंद कर दिया है और नया इन्वेस्टर जो है केवल प्लस वाला में ही इन्वेस्ट कर सकेंगे, जिसमें इन्होंने बताया है कि एक महीने के लिए अप टू दस प्रतिशत, तीन महीने के लिए आपको कितना मिलेगा, बारह महीने के लिए कितना मिलेगा, चौबीस महीने के लिए कितना मिलेगा। इन्होंने ये भी बताया है कि देखिए आपका पैसा जो है जो भी आप फ्लैक्सी में रखे हुए हैं वो अगर वैसे ही छोड़ देते हैं तो जो रेट ऑफ इंटरेस्ट वहां पर बोला गया यानी बारह प्रतिशत पर एनम के हिसाब से वो आपको मिलता रहेगा, उसमें आपको कोई दिक्कत परेशानी नहीं होगा। ओवरऑल आपको यहां पर लाइव भी दिखा दिया, अगर आप पढ़ना चाहते हैं बगल में स्क्रीनशॉट है आप पढ़ सकते हैं, लेकिन जो मैंने आसान भाषा में आपको समझाया ना वही चीज यहां पर लिखा हुआ है। तो आपको बता दूं कि ऐसे बहुत सारे एप्लीकेशन है जो आपको 12 प्रतिशत तेरह प्रतिशत देती है, लेकिन उनके पास जब यूजर बेस बढ़ जाता है, ज़्यादा इन्वेस्टमेंट होने लगती है, या तो वो प्लान ही बदल देते हैं, नहीं तो वो रेट ऑफ इंटरेस्ट के अनुसार से वो कम कर देते हैं। वैसे मैं आपको बता दूं कि फिर भी बैंक का जो सेविंग्स अकाउंट है उसमें जो बैलेंस रखते हैं ना, उससे ठीक इंटरेस्ट आपको मिलता है। लेकिन इसमें कितना रिस्क है, किस तरह से है, इसके ऊपर एक डिटेल में वीडियो है मेरा, आप देखना चाहे तो लिंक वीडियो का डिस्क्रिप्शन में है, ज़रूर देख लीजिएगा। बेसिकली मैं आपको बता दूं कि इस पैसे को ना वो लोग लोन वगैरह लगाते हैं और अगर सामने वाला बंदा कोई लोन नहीं चुका पाता है, पैसे डूब जाता है, तो आपका इसमें डूबने का रिस्क होता है। लेकिन उतना भी रिस्क ज़्यादा मुझे अभी तक दिखाई नहीं दिया, क्योंकि मैं लंबे समय से इसमें पैसे रखा हुआ हूँ और अभी तक मुझे ऐसा कोई दिक्कत देखने को नहीं मिला। इस वीडियो फिलहाल इतना ही। वीडियो को लाइक करते हुए अपने दोस्तों तक शेयर कर दीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। अगर इसी प्रकार के और एप्लीकेशन जो आरबीआई एनबीएफसी अप्रूव्ड होना चाहिए, आरबीआई अप्रूव्ड होना चाहिए या एनबीएफसी से जो partnership कर रखे हैं वो अप्रूव्ड होना चाहिए, इसके ऊपर डिटेल में आप वीडियो चाहते हैं तो वीडियो के नीचे कमेंट करके बताइएगा। या फिर ऐसा कोई एप्लीकेशन है जिसके बारे में आप जानकारी चाहते हैं कि वो सेफ है या नहीं, किस तरह से है, वो रजिस्टर्ड है या नहीं, ये सब अगर आप जानकारी चाहते हैं तो जरूर कमेंट करके बताइएगा। मैं आने वाले दिनों में आपकी कमेंट के ऊपर वीडियो बनाकर दे दूंगा। फिलहाल इस वीडियो में इतना ही। लाइक कर दीजिए, अपने साथी दोस्तों तक जरूर से जरूर शेयर कर दीजिए। धन्यवाद।